क्या आप भी मानसिक तनाव से पेडित हैं? छोटी-छोटी बातों पर आपको गुस्सा आ जाता है, चिड़-चिड़ापन रहता है, मन प्रसंद नहीं रहता तो इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए दोस्तों, मानसिक तनाव, एंग्जाइटी, स्ट्रेस ये अनेक नाम आज कल आपने सुने होगे और आज के युग में शायद ही कोई ऐसा वेक्ति आपको मिलेगा जो इस मानसिक तनाव ये स्ट्रेस से पेडितना हो बल्के कई जगे तो मैंने ऐसा महसूस किया है कि लोग समझते हैं कि अगर आपको तनाव नहीं है तो आपको आपका कोई इंपोर्टेंस नहीं है जब आप सारिरिक लेवल पर मानसिक लेवल पर इमोशनल लेवल पर सोशल लेवल पर हर लेवल पर आप जो है प्रसन है अरवेद में तो लिखा भी ये प्रसन आतमेंद्रिय मनम स्वस्थ इति भी थी तो क्या है वो सीक्रेट क्या है वो अरवेदिक प्रिंसिपल जिसको प सबसे पहले हमें यह समझना है कि मानसिक तनाव यानि के स्ट्रेस एंगजाइटी यह जो रोग है इनका मूल कारण क्या है आयरवेद की दिरिष्टी से समझें तो मन के अंदर रजोगुन और तमोगुन जब बढ़ जाता है इसको मानसिक दोश कहा गया यह जब बढ़ जाते तो हमारा मन काफी एजिटेट रहता है बहुत आशांत रहता है बहुत ज़्यादा उसमें एक तरह से नेगिटिविटी आ जाती है तो सबसे पहला तो हमारा यही स्टेप है कि राजसिक और तामसिक भोजन राजसिक और तामसिक चीजें देखना या राजसिक तामसिक कोई चीजें सुनना उनको आपको त्यागना है, सात्विक is the word, सत्वगुन is the solution for your mental problems, जी हां, सात्विक भोजन करिये, सात्विक चीजें देखिये, सात्विक बातें सुनिये, and most importantly, जितना भी हो सके, फोड़ा मन को शांत रखने की कोशिस करो, जब समय मिले, फोड़ा गजेट को करो, फोड़ा डीप ब्रीधिंग करो, साथ में बहुत इंपोर्टेंट है, हाइड्रेशन, क्योंकि शारिरिक लेवल पर देखें, तो वात का प्रकोप होता है, तो हाइड्रेशन चाहिए, और मुख्य रूप से जितने भी यह कोल ड्रिंक्स हैं, केफीन है, निकोटीन है, इसको तो बिल्कुल पड़ेगा आपको, यह बहुत ज्यादा हमारे मानसिक स्वास्त को बिगाडते हैं, नीद अच्छी आनी चाहिए, रात को अच्छी गहरी नीद, समय पर सोएं, बहुत लेट तक रात को ना जगें, हो सके, तो सोने से पहले थोड़ा तलवों में बालि इमित रूप से कुछ ना कुछ थोड़ी फिजिकल एक्टिविटी आपको आधा पोना घंटा अवश्चे करनी, हम तो कहते हैं कि आप थोड़ा स्ट्रेचिंग करिए, जीवानन्द हमारा एक प्रोग्राम है, वो बड़ा सरल प्रोग्राम है, दिंचरिया आपकी ठीक होनी बहुत इंपोर्टेंट है समय पर खाना, समय पर सोना, समय पर उठना, व्यायम करना और इसके अलावा समय समय पर जीवा की क्लिनिक में जाकर के खोड़ी शिरोधारा कराईए, अभ्यंगा लीजिए, बोड़ी का डिटॉक्स, माइंड का डिटॉक्स भी हमें समय समय पर कर करना चाहिए, इसके साथ साथ जो बहुत इंपोर्टेंट चीज है वो यह है कि मानसिक जब रोग हमारा हो जाता है तो उसकी चिकित्सा हमें करानी है, हमने एक प्रोग्राम शुरू किया है, माइंड वेल बिंग, तो हम के बरी पेशिंट को बोलते हैं कि आप माइंड वेल है, एंग्जाइटी रहती है, या चुड़ चुड़ी बातों पर चिड़ चिड़ा पन है, तो कहीं ने कहीं डीपर लेवल पर आपके इमोशनल लेवल पर या जिसको हम सुक्ष्म लेवल पर जो चित्त हमारा है, अनकॉंशेस माइंड जिसको हम कहते हैं, वहां पर कोई न हैं, थोड़ा सा समय अपने आपको दीजिए, सारिरिक लेवल पर लाइफस्टाइल भोजन को सुद्ध करिए, मानसिक लेवल पर सत्वगुन को बढ़ाईए और आत्मा के लेवल पर जीवा मेडिटेशन हर रोज आपको करना चाहिए, यूट्यूब पर अवेलेबल है, मह सपोर्ट स्टाफ, सब आपके साथ जुड़ जाते हैं, और बहुत प्यार से, बहुत कॉंपेशन के साथ, एमपैथी के साथ, सदभाव के साथ, हम आपके साथ काम करते हैं, ताके आप स्वस्थ रहें, प्रसंद रहें और सुखी रहें, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्क झाल झाल